हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक से रिलेटेड। बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी किया था कल, बट आप सभी लोगों को पता है आज सैटरडे संडे दो दिन छुट्टी है, तो डेफिनेटली हम लोग आराम से इस टॉपिक को कवर कर पाएंगे। डिटेल में जानेंगे कि इशू क्या है, एग्जैक्टली बैंकिंग स्टॉक के ऊपर किस खतरे की यहाँ पे बात की जा रही है, कौन से बैंकिंग स्टॉक यहाँ पे खतरे में आ सकते हैं, कौन से बैंकिंग स्टॉक के लिए खतरा ये कम हो सकता है, ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को समझ में आएगी। आप सभी लोगों को पता है मेरा पैटर्न हमेशा पहले मैं आप लोगों को न्यूज़ बताऊंगा, उस न्यूज़ का पॉजिटिव इंपैक्ट कौन से स्टॉक पे हो सकता है, नेगेटिव इंपैक्ट कौन से स्टॉक पे हो सकता है, एंड फ्यूचर में आप लोगों ने क्या करना चाहिए, क्या वाकई में बैंक्स यहाँ पे खतरे में है, सारी बातें ए टू जेड आप लोगों को यहाँ पे पता जरूर चलेगी। तो चलिए फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा अगर SMKC इस चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को भी हिट कर लेना, सो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes दोस्तों, इस चैनल को भी ज़रूर फॉलो कर लेना। आज सुबह आप लोगों ने साढ़े दस बजे देखा होगा, ये एक गजब का वीडियो आप लोगों को मिला होगा कि Stock Market में आपको कभी भी लॉस नहीं होगा अगर आप ये स्ट्रैटेजी यूज़ करते हो तो। बहुत सारे लोगों को ये वीडियो पसंद भी आया। सो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके अगर अभी तक आपने ये वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर देख लेना, क्योंकि ये स्ट्रैटेजी यूजुअली रिटेल इन्वेस्टर्स तक नहीं पहुंचती है, होती, होती है बहुत ही कॉमन, ऐसा कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बट यूजुअली उनको पता नहीं होती है। तो म्यूचुअल फंड रहते हैं, ऑपरेटर्स रहते हैं, रिच पीपल रहते हैं, इन्वेस्टर रहते हैं, ये वो स्ट्रेटेजी यूज़ करते हैं जिसके बदौलत उनको कभी भी लॉस यहाँ पे नहीं होता है। सो कुछ यूनिक चीज़ें जो कि आपके हम लोग कह सकते हैं, अ, नॉलेज में कुछ एडिशन कर देगी, तो ज़रूर इस वीडियो को भी चेकआउट कर लेना, लिंक ऊपर आई बटन पे आप लोगों को मिल जाएगा। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर, और अगर हम लोग कल के दिन की बात करें तो हम लोगों को यहाँ पे BANK NIFTY के ऊपर भी ज़रूर नज़र डालना चाहिए। BANK NIFTY आप लोग यहाँ पे देख सकते हो 289 पॉइंट्स हम लोग को डाउन देखने को मिला, लगभग सवा एक, सवा एक परसेंट के आसपास हम लोग डाउन यहाँ पे बोल सकते हैं। बिल्कुल फ्लैट यहाँ पे नॉर्मल चल रहा था, बट सडनली हम लोग को वापस यहाँ पे BANK NIFTY में भी गिरावट यहाँ पे देखने को मिली है। सो इसमें भी क्या वजह है वही अभी हम लोग को यहाँ पे देखनी है, जो कि एक सीरियस बात ज़रूर है, तो उसी के चलते हम लोग को ये सारी चीज़ें देखनी है। एंड अगर आप लोग कल के दिन की अगर बात करें तो टॉप लूजर्स भी जो रहते हैं उसमें भी अगर देखोगे तो नंबर वन पे HDFC BANK देखने को मिल रहा है, जो कि लगभग 2.28% डाउन था। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें KOTAK महिंद्रा बैंक, जो कि 1.85% डाउन था, एंड बजाज फिनसर्व की बात करें ये भी 1.85% डाउन था। मतलब फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली कंपनी जिसमें बैंक भी आती है, एनबीएफसी भी आती है, वो हम लोग को यूजुअली डाउन देखने को मिले हैं। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, अ, इंडेक्स वाइज, इंडाइसिस वाइज, तो वो भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। नीचे मैं स्क्रॉल डाउन करना चाहूँगा। अ, ओवरऑल जो बैंक था निफ्टी बैंक 1.30 डाउन था। पीएसयू बैंक की बात करें तो 1.62 डाउन था, एंड निफ्टी प्राइवेट बैंक की बात करें तो 1.19% डाउन देखने को मिला है। सो ये पूरी कहानी यहाँ पे एग्जैक्टली क्या है, क्या-क्या इश्यूज यहाँ पे होने वाले, कौन यहाँ पे एक्चुअल में खतरे में है या नहीं, तो यही चीज़ अभी हम लोग को यहाँ पे देखनी है।
सो दोस्तों, आप सभी लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा कि कल यहाँ पे बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड हम लोग को रेटिंग देखने को मिली एंड आप देख सकते हैं India rating and research has revised its outlook on banking sector. पहले उन्होंने यह जो, जो रेटिंग उनको दी थी तो उन्होंने स्टेबल कहा था second half of financial year 21, जो कि उन्होंने अभी चेंज कर दिया है एंड यहाँ पे नेगेटिव कर दिया है। सो इसके बदौलत हम लोग कह सकते हैं कि हम लोग को यहाँ पे बैंकिंग स्टॉक्स में प्रेशर यहाँ पे देखने को मिला है। तो ये एक सबसे बड़ी जो नेगेटिव न्यूज़ थी वो कल हम लोग को यहाँ पे देखने को मिला एंड उसी के बदौलत लगभग 300 पॉइंट आप लोग रफली पकड़ सकते हो BANK NIFTY में हम लोग को गिरावट देखने को मिली है। सो ये जो नाम है वो आपके दिमाग में रहना चाहिए, इंडिया रेटिंग्स, कि इनके बदौलत कल हम लोग को ये सारी चीज़ें होते हुए देखने को मिली है। अभी पहले स्टेबल बोला था, अभी नेगेटिव क्यों कर दिया है, क्यों रिवाइज कर दिया है, ऐसे थोड़ी ना करेंगे, उसके पीछे वजह रहेंगे। तो रीजंस क्या है तो नीचे अभी हम लोग को पढ़ने के लिए मिल जाएंगे। तो अभी हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे क्यों उन्होंने अपने रेटिंग्स को नेगेटिव किया है। तो आप देख सकते हो the rating agency India rating की बात करें सेड that this revision क्यों उन्होंने चेंज किया was done in a view of an expected spike in a stress asset. India rating को ये लगता है कि यहाँ पे जो स्ट्रेस असेट है उनमें क्या होगा, बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होगी। हायर क्रेडिट कॉस्ट, कॉस्ट आप सभी लोगों को पता है कॉस्ट कभी भी अच्छी बात नहीं होती, बट वो भी बढ़ जाएगा credit cost. Weaker earning on account of interest reversal, earning में भी अगर हम लोग बात करें वो भी वीक हो जाएगा। एंड लोअर फी इनकम, ये भी हम लोगों को नीचे जाते हुए देखने को मिलेगा। एंड अगर ग्रोथ की बात करें तो वो भी म्यूट, आपको शांत ही नज़र आएगी। सो जो भी हमारे इनकम है वो हम लोग कह सकते हैं नीचे जाते हुए देखने को मिलेंगे, ग्रोथ है वो भी नीचे जाते हुए देखने को मिलेंगे। एंड जो कॉस्ट है, एक्सपेंसेस है, जो चीज़ें बढ़नी नहीं चाहिए वो बढ़ते हुए देखने को मिल सकती है। सो ये किसका मानना है, ये इंडिया रेटिंग का मानना है। इसीलिए उन्होंने यहाँ पे क्या किया, वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, गारंटी तो किस भी नहीं होती बट वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं। एंड ऑब्वियसली उनकी बात में कोई दम होता है, उनकी बात में दम है, इसीलिए तो हम लोगों को इतना बड़ा गिरावट देखने को मिला। मेरी बातों से आपकी बातों में इतना दम नहीं रहता है, बट इनकी बातों में दम है, इसीलिए हम लोग को इतनी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, उन्होंने बताया कि यहाँ पे कहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है। Even the capital buffer for the most public sector bank PSB remain the modest. मतलब आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे कैपिटल का इशू तो ज़रूर रहेगा, बट उन्होंने यहाँ पे टारगेट करके बोला है कि पीएसबी मतलब पब्लिक सेक्टर बैंक, इस आसान भाषा में बोलूँ तो गवर्नमेंट बैंक। कल का भी आप मेरा वीडियो जाके देख लेना जहाँ पे मैंने बैंकिंग स्टॉक से रिलेटेड कुछ बातें की थी, वहाँ पे भी मैंने बताया था कि पब्लिक सेक्टर बैंक पीएसयू अगर हम लोग वहाँ पे देखते तो बहुत ज़्यादा दिक्कतें हम लोग को देखने को मिलती है। एंड इंडिया रेटिंग का भी जो टारगेट है कि वो पब्लिक सेक्टर बैंक में ही हम लोग को यहाँ पे यूजुअली देखने को मिलने वाला है। क्या मसला होने वाला है वो भी हम लोग थोड़ा आगे जाके समझ लेते हैं।
सो इंडिया रेटिंग्स ने यहाँ पे कुछ यहाँ पे बताया है कि यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होने वाला है, स्ट्रेस असेट में स्पाइक क्यों आने वाला है। तो आप सभी लोगों को पता है पेंडेमिक तो यहाँ पे चल रहा है एंड क्रेडिट कॉस्ट का एक्सपेक्टेशन यहाँ पे क्या है, डबल हो जाएगा, ये भी उन्होंने सारी चीज़ें पहले भी एक्सपेक्ट ज़रूर की थी। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उन्होंने जो पीएसबी है मतलब पब्लिक सेक्टर बैंक का ही आउटलुक हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, उनका जो रेटिंग है आउटलुक वो यहाँ पे नेगेटिव कर दिया है second half of financial year 21 के लिए। अगर हम लोग यहाँ पे आगे जाए तो उनके लिए सबसे बड़ा यहाँ पे प्रॉब्लम यहाँ पे रहने वाला है कैपिटल से रिलेटेड। यस दोस्तों, उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो प्रोविजन की भी जो रिक्वायरमेंट है वहाँ पे भी कुछ यहाँ पे हम लोग को इश्यूज देखने को फिलहाल यहाँ पे मिल रहे हैं। मतलब यहाँ पे अगर मैं बताया जाए तो आप लोगों को बताना चाहूँगा जो प्रोविजनिंग बैंक्स को करने पड़ते हैं वो उन्होंने कहा है कि उनको क्या करना पड़ेगा, शायद से कंटिन्यू रखना पड़ सकता है प्रोविजनिंग फाइनेंशियल ईयर 22 तक। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे रीस्ट्रक्चरिंग की जो बातें सामने आ रही है, अभी बहुत सारे लोग पूछते हैं सर ये रीस्ट्रक्चरिंग क्या है, तो बहुत ही सिंपल होता है। रीस्ट्रक्चरिंग मतलब आप लोगों को कहना चाहूँगा कि आपका जो पीरियड होता है वो एक्सटेंड करके देते हैं एंड इंटरेस्ट थोड़ा सा लो कर देते हैं। मतलब बैंक्स अपना नुकसान नहीं करेगी, पागल है क्या, बैंक्स बिल्कुल नुकसान नहीं करेगी, बट वो ये भी मेक श्योर करेगी कि आपके ऊपर बर्डन ना आ जाए, राइट। फॉर एन एग्जांपल अगर मैं बात करूँ, आपको पहले हर महीने दस रुपया देने पड़ते थे, अभी आप लोग बोल रहे हैं कि बिजनेस पूरा बंद है, मैं दस रुपया कहाँ पे दूँ, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ आसान भाषा में। तो बैंक्स क्या करेंगे, चलो ठीक है आपका इंस्टॉलमेंट इतना था ना, वो इंस्टॉलमेंट लंबा कर देंगे एंड आपका जो दस रुपया था उसको बोलेंगे कि पाँच पाँच रुपया दिया करो, लेंगे उतना ही पूरा, सिर्फ वो क्या करेंगे पीरियड बढ़ा देंगे, तो उसके क्या होगा आपका जो बर्डन है, स्ट्रेस है, वो यहाँ पे कम हो जाएगा। सो इंस्टॉलमेंट्स यहाँ पे बढ़ जाते हैं। ओवरऑल यही हम लोग रीस्ट्रक्चरिंग को यहाँ पे समझ सकते हैं। बट प्रॉब्लम ये है कि इवन दो बहुत सारे असेट्स को यहाँ पे रीस्ट्रक्चर करने के बावजूद भी हम लोग को फाइनेंशियल ईयर 23 में बहुत सारे रीस्ट्रक्चर असेट क्या हो जाएंगे, एनपीए में टर्न होते हुए देखने को मिलेंगे। मतलब बहुत सारे बिजनेसेस की हालत ऐसी हो चुकी है कि शायद से उनको आप लोग कितना भी रिलैक्सेशन दे दो, कितना भी उनका लोन रिस्ट्रक्चर कर दो, कितना भी बढ़ा के दे दो, शायद से वो आप लोगों को आगे जाके डिफ़ॉल्ट करते हुए देखने को मिलेंगे, मतलब वो एनपीए में टर्न हो सकते हैं। सो इस सबसे बड़ा खतरा हम लोग को यहाँ पे फिलहाल देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अगर हम लोग बात करें तो इस खतरे को भाप के जो प्राइवेट बैंक है उन्होंने क्या किया है, जो प्रोविज़न है वो ऑलरेडी यहाँ पे ज़्यादा कर लिया है। बट अगर हम लोग बात करें पब्लिक बैंक की तो उन्होंने कंपैरेटिवली जो प्रोविज़न है वो यहाँ पे much lower than for the private banks, बहुत ही कम प्रोविजनिंग उन्होंने यहाँ पे बना के रखा हुआ है। सो इसीलिए पब्लिक सेक्टर बैंक्स में बहुत ज़्यादा दिक्कतें यहाँ पे आ सकती है एज कंपैरेटिवली प्राइवेट बैंक, हम लोग ऐसा यहाँ पे बोल सकते हैं। और इसी के चलते ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई, इसी के चलते यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो इंडिया रेटिंग्स है उन्होंने जो पब्लिक बैंक्स है गवर्नमेंट बैंक है उनका रेटिंग है नेगेटिव कर दिया, बट जो प्राइवेट बैंक के लिए जो रेटिंग स्टेबल था उन्होंने क्या कर दिया, यहाँ पे फिलहाल मेंटेन ही रखा है। सो ये एक अच्छी बात फिलहाल हम लोग को यहाँ पे देखने को ज़रूर मिल रहा है। इसका अर्थ ये बिल्कुल भी नहीं रहेगा कि प्राइवेट बैंक हरे भरे रहेंगे, बिल्कुल ठीक ठाक चलेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। बट कंपेयर अगर हम लोग करें गवर्नमेंट बैंक से अच्छा परफॉर्मेंस आप लोगों को प्राइवेट सेक्टर के बैंक इससे पहले भी देखने को मिले हैं, आगे भी आप लोगों को ये जर्नी कंटिन्यू होते हुए देखने को मिलेगी। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि इस रिपोर्ट के बाद जो ज़्यादा पीएसयू में जो पैसा जाता था, पीएसबी में जो पैसा जाता था, वो यूजुअली प्राइवेट बैंक की ओर शिफ्ट होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। एंड इसीलिए यहाँ पे बताया गया है कि जो बड़े बैंक है, आप देख सकते हैं मोस्ट लार्ज बैंक, एंड यहाँ पे बात की जा रही है प्राइवेट बैंक्स की, have strengthen their capital buffers. मतलब आप लोगों ने देखा होगा फंड रेजिंग भी हुआ होगा, राइट। अपने कैपिटल को स्ट्रॉन्ग रखना है। शक्तिकांता दास ने भी बोला था कि अपने डिविडेंड नहीं देना है। बहुत सारे बैंक्स को उन्होंने कहा था कि क्या करना है, डिविडेंड नहीं देना है, कैपिटल यहाँ पे बचा के चलना है। बहुत सारे बैंक्स ने क्या किया था, फंड रेजिंग भी किया था अच्छा खासा। तो पब्लिक बैंक की अगर हम लोग बात करें, पीएसबी की बात करें, तो हम लोग को कैपिटल रेजिंग से रिलेटेड भी बहुत सारे इश्यूज देखने को मिल रहे हैं। अगर हम लोग लार्ज प्राइवेट बैंक की बात करें तो उन्होंने जो प्रोविजन भी था वो भी बहुत ही ज़्यादा पहले करके रखा हुआ था। मतलब उनको पता है कि नुकसान कितना होगा, उन्होंने एक्सट्रीम नुकसान ऑलरेडी बुक कर दिया है। मतलब ऑलरेडी जो रिजल्ट है उन लोगों, उनमें हम लोगों को वो डैमेज देखने को मिले हैं। उसी के साथ साथ उन्होंने प्रोएक्टिव, मतलब पहले ही कुछ चीज़ें ऐसी यहाँ पे करके रखी हुई है जिसके बदौलत हम लोगों को बाद में यहाँ पे सडनली ऐसा लॉस देखने को नहीं मिलेगा, ऐसा स्ट्रेस आते हुए देखने को नहीं मिलेगा, जो कि शायद से आप लोगों को पीएसबी में देखने को भी मिल सकता है। तो इसीलिए यहाँ पे जो इंडिया रेटिंग है उनका एक ही मानना है कि बैंकिंग स्टॉक्स में हम लोग को प्रेशर देखने को मिलेगा, but PSB, public sector bank and private bank, ये दो बाइफर्केशन होते हैं। तो पीएसबी की यहाँ पे बहुत ही बुरी तरीके से हालत हो सकती है। प्राइवेट बैंक की बात करें तो ऐसी बात नहीं कि हालत नहीं होगी, बट कंपैरेटिवली हम लोग को यहाँ पे कम स्ट्रेस देखने को मिल सकता है। और दोस्तों गवर्नमेंट बैंक की बात करें पब्लिक सेक्टर की, तो आप देख सकते हो कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ये एक ही बैंक है, बट फाइनली आप लोग देख सकते हैं जब भी नेगेटिव न्यूज़ आ जाती है सडनली हम लोग को गिरावट देखने को मिलती है, प्रेशर, प्रेशर यहाँ पे क्रिएट हो जाता है, भारी भरकम गिरावट देखने को मिली है। बाकी पब्लिक सेक्टर बैंक के ऊपर मैं टाइम वेस्ट करना ही नहीं चाहूँगा। आप सभी लोगों को पता है, मैं ओपनली बोलता हूँ, आप मेरे दो साल के वीडियोज़ है, आराम से चेकआउट आप लोग कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ सेक्टर वाइज तो आप देख सकते हैं ये आपके सामने जो ओपन किए बहुत सारे बैंक्स देखने को मिल रहे हैं, ये पब्लिक बैंक है, मतलब पीएसबी बैंक है, गवर्नमेंट बैंक। आप देख लेना सारे लाल निशान में यहाँ पे चल रहे हैं। एंड रिटर्न्स का भी प्रोफाइल देख लेना यहाँ पे, मतलब ये है एक साल के रिटर्न्स, पूरा सेक्टर ही माइनस फोर्टी परसेंट में चल रहा है एंड मैक्सिमम सारे बैंक आप लोगों को लॉस में ही यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। सो यहाँ पे कोई भी ज़्यादा फ्यूचर नहीं, मतलब जो हमारा मकसद होता है Stock Market में आने का, ज़्यादा रिटर्न्स कमाने का, वो यहाँ पे फुलफिल होते देखने को नहीं मिलता है। इससे पहले भी मैं बता चुका हूँ, बट बहुत सारे लोग क्लोज रहते पब्लिक सेक्टर बैंक से रिलेटेड, तो उनको लगता है कि यहाँ पे रिटर्न्स ज़्यादा मिलेंगे, बट उनको एक्सपीरियंस बाद में आ जाता है।
जब वो यहाँ पे अटक जाते हैं तब। सो प्राइवेट बैंक की बात करें तो आप सभी लोगों को पता है एज यूजुअल जो लार्ज बैंक की बात करें तो HDFC BANK, इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग नेक्स्ट स्टॉक की बात करें तो आप सभी लोगों को पता है ICICI BANK, अब चाहो तो इसमें भी कंटिन्यू कर सकते हो। प्राइवेट में भी दिग्गज में के साथ रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। कोटक महिंद्रा बैंक, उसके साथ भी आप लोग रह सकते हो। उसी के साथ साथ एक्सिस बैंक, वो भी आप लोग शायद से फॉलो यहाँ पे कर सकते हो। बहुत सारे लोग बोलते हैं सर INDUSIND BANK क्यों नहीं, तो आप सभी लोगों को पता है INDUSIND BANK का सबसे बड़ा प्रॉब्लम वोडाफोन आइडिया है, बहुत बड़ा एक्सपोजर वहाँ पे देखा देके रखा हुआ है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने अच्छी न्यूज़ ज़रूर सुनाई है कि उनको 10 साल का एक्सटेंशन मिल चुका है यहाँ पे, बट स्टिल कभी भी नेगेटिव न्यूज़ आ गई तो एक लटकती तलवार तो उनके ऊपर ज़रूर रहने वाली है। नेक्स्ट सवाल यहाँ पे आ जाता है कि क्या यहाँ पे बर्बादी हो जाएगी, तो ऐसा कभी भी नहीं होता है दोस्तों कि प्रेशर तो रहेगा। मतलब मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये HDFC BANK के मैक्सिमम चार्ट पैटर्न में ओपन करना चाहूँगा आपके सामने एंड नीचे यहाँ पे आना चाहूँगा। आप देख सकते हो ये इतनी बड़ी जो लॉन्ग जर्नी है ना, ऐसे कभी भी नहीं है कि आप देख सकते हो ये जो सर्कल कर रहा हूँ ये HDFC BANK इससे पहले भी बहुत बार ऐसा गिर चुका है, तो ये गिरावट तो होगी। देखिए बैंक्स को कभी भी बर्बाद होने नहीं देंगे। अगर बैंकिंग ही सिस्टम कोलैप्स हो गया तो पूरा इंडियन इकोनॉमी कोलैप्स हो जाएगी, एंड सिर्फ इंडियन क्यों, किसी भी कंट्री की इकोनॉमी यहाँ पे कोलैप्स हो सकती है। तो इसीलिए बैंक्स को बहुत ही सावधानी से यहाँ पे ट्रीट किया जाता है। तो उसी के साथ साथ अगर आपको डाउट है तो ICICI BANK में भी मैक्सिमम चार्ट पैटर्न में ओपन करके दिखाऊंगा। वॉलेटिलिटी ज़रूर देखने को मिलेगी, उतार चढ़ाव देख लेना, भयंकर है, भयंकर मतलब कुछ ज़्यादा ही भयंकर है इधर देख लेना क्या गजब की गिरावट है, बट ख़त्म नहीं होगी बैंक, वो कमबैक कर लिया। सो ये चीज़ आप लोगों को ज़रूर पता होनी चाहिए। मतलब 2008 की बात करें यहाँ पे मैं तो आप लोगों को बताना चाहूँगा ये 60 रुपया सिर्फ बताए, 40 रुपये तक ये बैंक आया था, कितना, 40 रुपये तक, बट स्टिल आज भी जिंदा है ना। सो वक्त दोगे तो ज़रूर आप लोगों को कोई टेंशन की बात नहीं। ये प्रेशर किस में आता है, जो लोग शॉर्ट टर्म वाले होते हैं, शॉर्ट टर्म वालों की बैंड बचती है। तो इसलिए बताना चाहूँगा लॉन्ग टर्म में आप लोग ज़रूर चाहो तो इन बैंक्स को कंटिन्यू कर सकते हो। पब्लिक सेक्टर बैंक की यहाँ पे बुरी तरीके से हालत यहाँ पे फ्यूचर में हो सकती है, क्योंकि रेटिंग भी उनकी यहाँ पे घटा दी है। सो आयो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मेन यहाँ पे जो इशू क्या है वो समझ में आ गया एंड उसका नेगेटिव इंपैक्ट गवर्नमेंट बैंक के ऊपर रहेगा वो बताया। प्राइवेट बैंक के ऊपर भी नेगेटिव रहेगा बट कंपैरेटिवली लेस रहेगा, तो एक पॉजिटिव साइन हम लोग को ज़रूर देखने को मिलने वाली है। सो आयो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो समझ में आएगा तो ज़रूर इसको लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in our next video. तब तक के लिए बाय बाय।